क्या आपको भी अपनी Bolero के अंदर डोर्स के खड़खड़ाने की प्रॉब्लम है और आपको बाहर का साउंड जो है गाड़ी के अंदर ज़्यादा सुनाई देता है? ये किस वजह से होता है और हम इसको किस तरीके से ठीक कर सकते हैं, चलिए जानते हैं इस वीडियो के अंदर। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है रवि। इस वीडियो के अंदर हम बात करेंगे आपको गाड़ी के अंदर जो बाहर का साउंड सुनाई देता है वो किस वजह से सुनाई देता है और उसको आप किस तरीके से ठीक कर सकते हो।
Bolero की खास बातें बाद में डिस्कस करेंगे, सबसे पहले बात करते हैं इंजन कंपार्टमेंट का साउंड कैसे कम करेंगे। किसी भी जगह की अपन साउंड प्रूफिंग कैसे कर सकते हैं, इसके दो तरीके होते हैं। एक तो उस एरिया की जो है हम साउंड इंसुलेशन लगा के और जो है साउंड को कम कर सकते हैं। दूसरा तरीका होता है उस एरिया को जो हम सील करके उसका साउंड जो है कम कर सकते हैं। साउंड इंसुलेशन का एग्जाम्पल आप यहाँ पे देख सकते हैं। ये जो ऊपर की तरफ फोम टाइप लगा हुआ है, इनका काम क्या होता है, इंजन के वाइब्रेशन को और साउंड को कम करना। अगर ये आपकी गाड़ी के अंदर नहीं है तो इनको जो है आप लगवा लें। और इस तरफ भी आपको दिख रहे होंगे, ये भी जो है काम करते हैं गाड़ी की साउंड इंसुलेशन का। आप देखिए जगह जगह पे नीचे की तरफ वहाँ पे भी जो है इस तरीके की इंसुलेशन की हुई है। ये होती है साउंड इंसुलेशन। और जब हम बात करते हैं उस एरिया को सील करने की, तो आप इस बोनेट के अंदर देखिए, यहाँ पे एक रबर लगा हुआ है, इस तरफ भी एक रबड़ लगा हुआ है और उस तरफ ही आप देखिए ये क्या करता है, जैसे हम बोनेट को क्लोज करते हैं इस पूरे एरिया को जो है सील कर देता है। इसका साउंड ऊपर की तरफ ना आके सीधा नीचे की तरफ चला जाता है, जिससे एक तो वाइब्रेशंस जो है अपने को कम महसूस होते हैं और इंजन का साउंड जो है केबिन की तरफ कम आता है। अगर आपकी गाड़ी के अंदर ये सब कुछ बोनेट साइड में नहीं लगा हुआ तो आप इनको जो है लगवा सकते हैं। इससे जो है इंजन का साउंड आपको केबिन में कम सुनाई देगा। इंजन साइड का ये जो पूरा पार्ट है जो कि केबिन की तरफ जाता है, अच्छे तरीके से जो है साउंड आइसोलेशन इसकी की हुई है। इस तरीके की मेट वगैरह जो है यहाँ पे लगी हुई है। नीचे की तरफ पूरी आप कंप्लीट देख सकते हैं, नीचे तक ये जो है लगी हुई है। बोनट को बंद करने के बाद यहाँ पे ये रबड़ सील आ गई, इस तरफ ये रबड़ सील लगी हुई है, आगे की तरफ भी अंदर रबड़ सील लगी हुई है और इस तरफ भी लगी हुई है, जो कि अपने इंजन कंपार्टमेंट को जो है फुली साउंड प्रूफ और वाइब्रेशन फ्री करती है। अगर ये सब कुछ आपकी गाड़ी में नहीं लगा हुआ तो आप मार्केट से जो है ये सब चीज़ें लगवाएं, इससे जो है आपको गाड़ी के केबिन में कम साउंड आएगा। इसके बाद केबिन की तरफ बढ़ते हैं। इसके अंदर आपको कौन कौन सी चीज़ हेल्प करती है साउंड को कम करने के लिए। डोर्स के अंदर साउंड प्रूफिंग में आपको हेल्प करते हैं ये जो है रबड़, ये क्या करते हैं डोर को जो है पूरा सील करते हैं। इस तरफ भी यहाँ पे रबर लगा हुआ है जो कि डोर को सील करने का काम करता है। और ये जो अपना पैनल है ये भी अपने को साउंड प्रूफिंग में हेल्प करता है। इसके अंदर आप देखिए यहाँ पे एक जो है प्लास्टिक की फिल्म लगी हुई है हल्की सी, वो भी साउंड प्रूफिंग का काम करती है और इसके अंदर डस्ट वगैरह भी नहीं जाने देती। डोर्स के अंदर की साइड ये वाली जो सरफेस होती है इस साइड की, इस तरफ जो है आप साउंड प्रूफिंग करवा सकते हो। वैसे Bolero के अंदर ये साउंड प्रूफिंग नहीं आती इसके अंदर। अगर आप चाहें तो सामने की तरफ जो आगे आपने केबिन के अंदर देखे थे उस तरीके के मेट जो है चिपका सकते हो, जिससे जो है बाहर का साउंड कम होगा।
और अपने ग्लास के अंदर जो यहाँ पे रबर लगा हुआ है ये भी जो है सेम काम करता है। इसके बाद आपकी गाड़ी की सीट, बिल्कुल हाँ जी आपकी गाड़ी की सीट है वो भी आपको साउंड कम करने में हेल्प करती है। इसके बाद आपकी गाड़ी के नीचे के मैट वगैरह, इनके अंदर आपने कितनी आइसोलेशन करवा रखी है उस पर भी डिपेंड करता है बाहर का साउंड। आप इसके अंदर देखिए ये रबड़ की शीट हमने लगवा रखी है और ये इंसुलेशन आपको गाड़ी की कंपनी की तरफ से मिलती है। इस तरीके की इंसुलेशन होती है साउंड प्रूफिंग के लिए, ये यहाँ पे लगी हुई है। डैशबोर्ड में अंदर की तरफ भी आपको ये जो है फिल्म लगी हुई मिल जाएगी, शायद यहाँ से मैं आपको दिखा नहीं पाऊँगा। यहाँ पर आपको अंदर की तरफ गाड़ी की साउंड प्रूफिंग दिख रही होगी, ये देखिए ये किस तरीके से जो है उखड़ चुकी है। अगर ये उखड़ गई है तो इसका मतलब अब ये काम नहीं कर रही है, ये बॉडी के साथ चिपक के रहती है तभी ये काम करती है, क्योंकि साउंड और वाइब्रेशन जो है तभी ऑब्जर्व करती है। इस तरीके से आप भी अपनी गाड़ी के अंदर चेक करिए, अगर साउंड प्रूफिंग इस तरीके से हट चुकी है तो उसको जो है आप मार्केट से साउंड प्रूफिंग सॉल्वेंट ला के और इसको जो है बॉडी के साथ चिपका दें। इसके बाद आगे बढ़ते हैं, इस तरीके के मैट भी आपको साउंड रिडक्शन के अंदर काफ़ी हेल्प करते हैं और गाड़ी के ऊपर की ये जो छत है ये भी साउंड को सोखने के लिए बहुत अच्छा काम करती है। और अगर आप इसमें भी चाहें तो इसको जो है एक बार निकलवा के और ऊपर जो गाड़ी की सरफेस है उसके ऊपर भी साउंड प्रूफिंग करवा सकते हैं। आपको मार्केट के अंदर साउंड प्रूफिंग के लिए मैट वगैरह भी मिल जाते हैं, वो भी आप अपनी गाड़ी के अंदर लगवा सकते हैं। या साउंड प्रूफिंग की शीट्स वगैरह मार्केट के अंदर अवेलेबल होती है, आप उनको जो है गाड़ी में लगवा के बाहर का साउंड जो है कम कर सकते हैं। वैसे बोलेरो के जो एन वी एच लेवल है बहुत अच्छे होते हैं, यानी कि आपको बोलेरो के अंदर साउंड इंसुलेशन कंपनी की तरफ से बहुत बढ़िया मिलती है। पर बहुत सी बार ऐसा होता है जब भी हम गाड़ी को सर्विस करवाते हैं या कुछ कंपोनेंट हमको खोलने होते हैं तो उसके साथ जो है साउंड इंसुलेशन निकल जाती है और हम जो है उसको फिर से नहीं लगाते, जिसकी वजह से गाड़ी के अंदर हमको बाद में बाहर का साउंड ज़्यादा सुनाई देने लग जाता है। और गाड़ी पुरानी होने पे भी बहुत बार ऐसा होता है साउंड इंसुलेशन जो होती है चिपकाई हुई होती है बॉडी के साथ, वो निकल जाती है, तो उसकी वजह से भी आपको प्रॉब्लम आ सकती है। गाड़ी के अंदर बाहर का साउंड आने का एक मेजर कॉज जो होता है उसको हम जो है इस रबर को मान सकते हैं। ये रबर क्या होता है टाइम के साथ ख़राब हो जाता है, क्योंकि जब भी हम डोर को क्लोज़ करते हैं तो वो इस तरीके से रबर को प्रेस करता है, जिसकी वजह से इसकी लाइफ कम हो जाती है और टाइम के साथ ख़राब हो जाता है। वीडियो में मैं आगे बता दूंगा किस तरीके से आप बोलेरो का रबड़ चेंज कर सकते हैं और जो डोर खड़खड़ाने की आवाज़ है उसको आप कम कर सकते हैं। इसको चेंज करने का मैं आपको बता देता हूँ। इस तरीके से जो है आपको पूरा रबड़ मिल जाएगा। कुछ एक बार लेंथ में थोड़े से लंबे होते हैं तो आपको इनको जो है काट लेना है और इस तरीके से आपको इनको काटना है। मैं आपको निकाल के बताता हूँ इसको। ये देखिए कुछ इस तरीके का रबड़ जो है अपने को मिलता है। रबर को लगाते टाइम आपको इसको अच्छे तरीके से पूरा नाप के और एकदम बिल्कुल सीध से काटना है। इस साइड को आपको इतना काटना है और दूसरी साइड जो पाइप स्ट्रक्चर में है इसको आपको थोड़ा लंबा काटना है। इसको आपको बाद में क्या करना है, इसको लगाते टाइम आपको क्या करना है, इस साइड को आपको इस तरीके से फोल्ड करना है, अच्छे तरीके से इसको फोल्ड करना है और सबसे पहले इसको इस तरीके से यहाँ पे अंदर डाल देना है। ये अंदर लगाने के बाद आपको जो है रबर को पीछे से इस तरीके से दबाते हुए इसके ऊपर सेट कर देना है। ये बिल्कुल आसान है इसको सेट करना।
ये देखिए, तो ये अपना रबड़ जो है सेट हो गया। इस तरीके से आप जो है अगर आपको ये रबड़ चेंज करने पड़े तो इनको जो है आप चेंज कर सकते हो। ये एकदम बिल्कुल अच्छे तरीके से मैच हो गया। इसको आपको पूरा कंप्लीट नहीं काटना है वरना यहाँ से जो है गैप रह जाएगा। बोलेरो के अंदर आपको जो है डोर साइड दो रबड़ मिलते हैं। एक तो ये हो गया, ये काम करता है साउंड प्रूफिंग का, और दूसरा इस साइड आपको डोर के ऊपर जो रबड़ दिख रहा है ये काम करता है अपने डोर को जो है इसके अंदर फिक्स करने का। यानी कि अगर आपकी गाड़ी से डोर के खड़खड़ाने की आवाज़ आ रही है तो इसका मतलब है ये रबड़ जो है आपकी गाड़ी का ख़राब हो चुका है। चलिए आपको बताता हूँ ये रबड़ काम किस तरीके से करता है। जैसे आप देखिए, हमने बोलेरो को डोर को इस तरीके से बंद किया। हल्के हाथ से बंद करने पर अपना डोर क्लोज नहीं हुआ, क्योंकि ये जो यहाँ पे रबर लगा हुआ है इसके अंदर, वो क्या करता है, इसको पहले बॉडी के टच हो जाता है, जो कि इसको क्लोज नहीं होने देता। अब अगर यहाँ पे इस पोजीशन के अंदर डोर रहेगा तो ये खड़खड़ाने की आवाज़ इसमें से आएगी इस तरीके से, क्योंकि अपनी गाड़ी का जो लॉकिंग सिस्टम होता है उसके अंदर डबल पॉइंट लॉकिंग होती है। सिंगल पॉइंट मतलब आप हल्के से भी डोर को लगाओगे गाड़ी की बॉडी के साथ तो तो गाड़ी जो है लॉक हो जाएगी। और जब हम ज़ोर से इसको दबाते हैं इस तरीके से तो अपना जो दूसरा लॉक है वो भी लग जाता है और जो अपना डोर है पूरे अच्छे तरीके से टाइट हो जाता है। अब इसके बाद देखिए, जैसे ही हम हैंडल को प्रेस करते हैं बिना डोर को बाहर खींचे हुए तो डोर देखिए अपने आप इतना निकल जाता है। इस साइड का जो ये रबड़ है इसका काम यही होता है, ये डोर को फिक्स करता है, खड़खड़ाने की आवाज़ इसकी वजह से नहीं आती है। और जो जैसे ही हम हैंडल को थोड़ा सा प्रेस करते हैं तो डोर को जो है ये बाहर की तरफ धकेल देता है। और इनको चेंज करना भी बिल्कुल आसान होता है। इनके अंदर प्लास्टिक के लॉक लगे रहते हैं इस तरीके से, एक यहाँ पे लग रहा है और दूसरा आपको दिख रहा होगा यहाँ पे लग रहा है। इस तरीके से जो है चारों ओर इसके ऊपर लगभग दो दो ढाई ढाई इंच पे लॉक लगे रहते हैं। आपको सीधा इनको खींच के बाहर निकालना है, इस तरीके से रबर को खींचना है तो या तो इस साइड से निकल जाएगा या लॉक निकल जाएगा। और इसका जो ये आप रबर नया लेके आओगे उसके साथ आपको लॉक मिल जाएंगे। मैं आपको ये निकाल के नहीं दिखा सकता क्योंकि इन लॉक को जब भी निकालते हैं तो लॉक टूटता है या निकल जाता है, तो उसके बाद जो है उस लॉक को हम दोबारा नहीं लगा सकते। तो अगर इनको आप चेंज कर लोगे तो आपकी गाड़ी के अंदर डोर के खड़खड़ाने की प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। दूसरा मैं आपको इसके लॉकिंग सिस्टम के बारे में बता देता हूँ थोड़ा बहुत। ये लॉक इस तरीके से लगता है, जब भी यहाँ पे दबाव पड़ता है तो ये लॉक जो है इस तरीके से जाता है नीचे। फर्स्ट लॉक लग गया, इसके बाद जब हम इसको और दबाते हैं तो आप देखिए सेकंड लॉक लग जाएगा। तो ये अपना सेकंड लॉक लग गया। जब ये सेकंड लॉक लगता है तो अपनी जो डोर है अच्छे तरीके से पूरा टाइट हो जाता है। एक लॉक लगने पे प्राइमरी जो डोर है वो लॉक होता है, तो उसके अंदर डोर लूज होने की वजह से आपको ऐसी प्रॉब्लम आती है। और जैसे डोर को खोलने के लिए बटन प्रेस करते हैं तो आप देखिए ये किस तरीके से जाता है, ये इस तरीके से अपना डोर लॉक काम करता है। तो ये सब चीज़ें करने के साथ साथ आप इस पर हल्का सा ग्रीस लगा सकते हैं। ज़्यादा ग्रीस ना लगाएं वरना आपके कपड़े ख़राब होंगे, क्योंकि वो जो ग्रीस है यहाँ पे आके चिपक जाएगा। तो जब भी आप गाड़ी में घुसोगे तो उस टाइम आपके कपड़े वगैरह ख़राब होंगे।
इस तरीके से आप बोलेरो के डोर के खड़खड़ाने की आवाज़ कम कर सकते हैं और बोलेरो के अंदर बाहर का साउंड जो है कम कर सकते हैं। ये थी हमारी वीडियो। I hope आपको वीडियो पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। हम आपसे मिलते हैं आगे किसी और वीडियो के अंदर, तब तक के लिए जय हिंद।